खबर जनपत पौड़ी से है जहां गड़वाल विश्व विदाले के बीजियार परिसर की बालक छात्रवास के मेस के खाने में कीडे मिलने से छात्रों में आक्रोश देखने को मिल रहा है इसी विशे को लेकर छात्र संग अध्यक्ष अभिरूची नौटियाल ने कहा कि बालक छात्रवास में रह रहे छात्रों के स्वास्ते से लागतार खिलवार किया जा रहा है उन्होंने कहा कि बीते तीन माह में कई बार खाने में कीडे पाए गए इसमें प्रशासन से लेकर विश्व विदारे प्रशासन से शिकायत की गई लेकिन कोई करवाई अभी तक अमल में नहीं लाई गई है जिससे लागातार छात्रों में आक्रोश है इसे बीच परिसर के निदेशक प्रोफेसर यूसी गैरोला ने कहा कि इस मामले में 6 सदस्य समीती का गठन किया गया है उन्होंने कहा कि छात्रवास में बेहतर वेवारा के लिए सिफारिशों के अनुपालन को नोटिस जारी किया है जिसके तहित 15 दिनों के भीतर सुधार नई होने पर करवाई अमल में लाई जाएगी पौडी से मुकिश बचेती की रिपोर्ट यहां पर तीस दिन से लगबग लगबग चालीज जो बच्चे हैं वो मैस में खाना निखा रहे है और सिफ पांच बच्चों के लिए यहां पर खाना बन रहा है इतने टाइम से एक महीने से तो मैने सिम्ण गर पर यहां के परसासर तो मैं इसन पर पहुंचा ही और इस हाँ को प्राप्सा सी से मर्भ यहां का यूनेस्टि भूए निकर रहा था मेस चलती है हमारे यहार इसमें बच्चों ने सिकायट की थी कि भोजन में कीरा मिला है तो उन्होंने सिकायट की तो हमने मेस इंचार जो है उसको बताया जो है ऐसे सिकायट आ रही है तो उसमें कहा कि नहीं था पिर हमने उसके बाद चलता रहा लगातार निगरानी होती थे मैस की बच्चे लगातार जो है उसमें कंवेंट करते रहे कि इसको हटा दो मैस वाले को और मैस वाले को हटाने का उनका यह था कि पहले से ही मैस को जब तक उसको मिला भी नहीं था तब से ही उसके परतिपूरा जब लगातार प्रसेश चलती रही तो इधर नवंबर में पैसे देने की बाद थी बच्चों से पैसे लेने की तो कुछ बच्चों नहीं थियो तो पैसे जब उनसे मागे गए तो उन्होंने उसके बाद खाने का बहिसकार कर दिया